धारण करता है। वह मुख देखने में सौम्य है और मंद मुस्कान की शोभा से उपासकों के मन को मोह लेता है। उनका पांचवा मुख स्फटिक मणि के समान निर्मल, चंद्रलेखा से समुज्ज्वल, अत्यंत सौम्य तथा प्रफुल्ल नेत्र कमलों के प्रकाशमान है। भगवान शिव अपने दाहिने हाथ में शूल, परशु, वज्र, खड़ग और अग्नि धारण करके उन सब की प्रभा से प्रकाशित होते हैं तथा बाएं हाथों में नाग, बाण, घंटा, पाश तथा अंकुश उनकी शोभा बढ़ाते हैं। पैरों से लेकर घुटनों तक का भाग निवृत्ति कला से संबंध है। उनके नाभि तक का भाग प्रतिष्ठा कला से, कष्ट तक का भाग विद्या कला से, ललाट तक का भाग शांति कला से और उनके ऊपर का भाग सत्यतीता कला से संयुक्त है। इस प्रकार वे पांच ध्वाव्यापी तथा साक्षात पांच कलामय शरीरधारी हैं। ईशान मंत्र उनका मुकुट है। तत्पुरुष मंत्र उन पुरातन देव का मुख है। अघोर मंत्र हृदय, वामदेव मंत्र उन महेश्वर का गृहा भाग है। सजोजात मंत्र उनका युगल चरण है। उनकी मूर्ति अड़तीस कलामयी है। परमेश्वर शिव का विग्रह मात्र वर्णमाल मैं पांच ब्रह्मा, ईशान सर्व विद्यानाम इत्यादि पांच मंत्र मैं प्रणवमय और हंस शक्ति से संपन्न है। इच्छा शक्ति उनके अंक में आरूढ़ है। ज्ञान शक्ति दक्षिण भाग में है तथा क्रिया शक्ति वाम भाग में विराजमान है। वे त्रित्वमय है, अर्थात आत्म तत्व, विद्या तत्व और शिव तत्व उनके स्वरूप हैं। वे सदाशिव साक्षात विद्या मूर्ति हैं। इस प्रकार उनका ध्यान करना चाहिए। मूल मंत्र से मूर्ति की कल्पना और सकलीकरण की क्रिया करके मूल मंत्र से ही यथोचित रीति से क्रमशः पग आदि विशेषाध्यान पर्यंत पूजन करें। फिर पराशक्ति के साथ साक्षात मूर्तिमान भगवान शिव का पूर्वोक्त मूर्ति में आवाहन करके सद सदगति रहित परमेश्वर महादेव का गंध आदि पंचोपचारों से पूजन करें। पांच ब्रह्म मंत्रों से, छह अंग मंत्रों से, पांच मंत्र कन्याओं से, प्रणव के शक्ति युक्त भगवान शिव मंत्र से, शांत तथा अन्य वेद मंत्रों से अथवा केवल शिव मंत्र से उन परम देव का पूजन करें। पग से लेकर मुख शुद्धि पर्यंत पूजन संपन्न करके इष्ट देव का विसर्जन किए बिना ही क्रमशः पांच आवरणों की पूजा करनी चाहिए। ओम नमः शिवाय। अध्याय अट्ठाईस व उनतीस।
आवरण पूजा की विस्तृत विधि तथा उक्त विधि से पूजन की महिमा का वर्णन। श्री उपमन्यु जी कहते हैं, हे यदुनंदन, पहले भगवान शिव और देवी शिवा के दाएं बाएं भाग में क्रमशः श्री गणेश जी और श्री कार्तिकेय का गंध आदि पांच उपचारों द्वारा पूजन करें। फिर इन सब के चारों ओर ईशान से लेकर सजोजात पर्यंत पांच ब्रह्म मूर्तियों का शक्ति सहित प्रकाश है पूजन करें। यह प्रथम आवरण में किए जाने वाला पूजन है। उसी आवरण में हृदय आदि छह अंगों सहित भगवान शिव और देवी शिवा का अग्निकोण से लेकर पूर्व दिशा पर्यंत आठ दिशाओं में क्रमशः पूजन करें। वही वामा आदि शक्तियों के साथ वाम आदि आठ रुद्रों की पूर्वादि दिशाओं में क्रमशः पूजन करें। यह पूजन वैकल्पिक है। हे यदुनंदन, यह मैंने तुमसे प्रथम आवरण का वर्णन किया है। अब प्रेम पूर्वक दूसरे आवरण का वर्णन किया जाता है। श्रद्धा पूर्वक सुनो। पूर्व दिशा वाले दल में अनंत का और उसके वाम भाग में उनकी शक्ति का पूजन करें। दक्षिण दिशा वाले दल में शक्ति सहित सूक्ष्म देव की पूजा करें। पश्चिम दिशा के दल में शक्ति सहित शिवोत्तम का, उत्तर दिशा वाले दल में शक्ति युक्त एक नेत्र का, ईशान कोण वाले दल में एक रुद्र और उनकी शक्ति का, अग्नि कोण वाले दल में त्रिमूर्ति और उनकी शक्ति का, नैत्र कोण के दल में श्री काष्ठ और उनकी शक्ति का तथा वाय वाय कोण वाले दल में भक्ति सहित शिखंडीश का पूजन करें। समस्त चक्रवर्तियों की भी द्वितीय आवरण में ही पूजा करनी चाहिए। तृतीय आवरण में शक्तियों सहित अष्टमूर्तियों का पूर्वादि आठों दिशाओं में क्रमशः पूजन करें। भव, शर्व, ईशान, रुद्र, पशुपति, उग्र भीम और महादेव, ये क्रमशः आठ मूर्तियां हैं। इसके बाद उसी आवरण में शक्तियों सहित महादेव आदि ग्यारह मूर्तियों की पूजा करनी चाहिए। श्री महादेव, भगवान शिव, भगवान रुद्र, श्री शंकर, श्री नील लोहित, श्री ईशान, श्री विजय, श्री भीम, देवादि देव, श्री भवोद्रव तथा कर्पदीशिया कपाललीश से ग्यारह मूर्तियां हैं। इनमें से जो प्रथम आठ मूर्तियां हैं उनका अग्निकोण वाले दल से लेकर पूर्व दिशा पर्यंत आठ दिशाओं में पूजा करना चाहिए। देवादि देव को पूर्व दिशा के दल में स्थापित एवं पूजित करें और ईशान का पुनः अग्निकोण में स्थापन पूजन करें। फिर इन दोनों के बीच में भवोद्रव की पूजा करें और उन्हीं के बाद कपाललीसिया कपदृश का स्थापन पूजन करना चाहिए। उस तृतीय आवरण में फिर वृषभ राज का, पूर्व में श्री नंदी का, दक्षिण में श्री महाकाल का, उत्तर में शास्ता का, अग्नि कोण के दल में मातृकाओं का, दक्षिण दिशा में श्री गणेश जी का, नैऋत्य कोण के दल में श्री कार्तिकेय जी का, पश्चिम दल में ज्येष्ठ का, वायव्य कोण के दल में मां गौरी का, उत्तर दल में चंड का, ईशान कोण में तथा शास्ता एवं श्री नंदीश्वर के बीच मुनींद्र श्री वृषभ जी का यजन करें। महाकाल के उत्तर भाग में पिंगला का, शास्ता और मातृ कन्याओं के बीच में भृंगीश्वर का, मातृकाओं तथा श्री गणेश जी के बीच में वीरभद्र का, स्कंद और श्री गणेश जी के बीच में मां सरस्वती का, ज्येष्ठा और कार्तिकेय के बीच में शिव चरणों की अर्चना करने वाली श्री देवी का, ज्येष्ठा और गणा अंबा मां गौरी के बीच में महाकोटि की पूजा करें। गणांबा और चंड के बीच में दुर्गा देवी की पूजा करें। इसी आवरण में पुनः भगवान शिव के अनुचर वर्ग की पूजा करें। इस अनुचर वर्ग में रुद्रगण, प्रथम गण, भूतगण आते हैं। इन सब के विविध रूप हैं और ये सब के सब अपनी शक्तियों के साथ हैं। इनके बाद एकाग्रचित हो देवी शिवा के सखी वर्ग का भी ध्यान एवं पूजन करना चाहिए। इस प्रकार तृतीय आवरण के देवताओं का विस्तार पूर्वक पूजन हो जाने पर उनके ब्राह भाग में चतुर्थ आवरण का चिंतन एवं पूजन करें। पूर्व दल में सूर्य का, दक्षिण दल में चतुर्मुख श्री ब्रह्मा का, पश्चिम दल में श्री रुद्र का और उत्तर दिशा के दल में भगवान विष्णु का पूजन करें। इन चारों देवताओं के भी पृथक पृथक आवरण हैं। इसके बाद प्रथम आवरण में छह अंगों तथा दीप्ता आदि शक्तियों की पूजा करनी चाहिए। दीप्ता, सूक्ष्मा, जया, भद्रा, विभूति, विमला, अमोघा और विदता, इनकी क्रमशः पूर्व आदि आठ दिशाओं में स्थिति है। द्वितीय आवरण में पूर्व से लेकर उत्तर तक क्रमशः चार मूर्तियों की पूजा करने के बाद उनकी शक्तियों की पूजा करें। आदित्य, भास्कर, भानु और रवि, ये चार मूर्तियां क्रमशः पूर्व आदि चारों दिशाओं में पूजनीय हैं। तत्पश्चात अर्क, श्री ब्रह्मा, भगवान रुद्र और भगवान विष्णु, ये चार मूर्तियां भी पूर्वादि दिशाओं में पूजनीय हैं। पूर्वादि दिशा में विस्तारा, दक्षिण दिशा में सुतारा, पश्चिम दिशा में बोधनी और उत्तर दिशा में अप्यायनी की पूजा करें। ईशान कोण में उषा की, अग्नि कोण में प्रभा की, नैध्य कोण में प्रज्ञा की और वायवाया कोण में संध्या की पूजा करें। इस तरह द्वितीय आवरण में इन सब की स्थापना करके विधिवत पूजा करनी चाहिए। तृतीय आवरण में सोम, मंगल, बुद्धिमानों में श्रेष्ठ बुध, विशाल बुद्धि बृहस्पति, तेजोनिधि शुक्र, श्री शनिचर जी तथा धूम्र वाले भयंकर राहु केतु का पूर्वादि दिशाओं में पूजन करें अथवा द्वितीय आवरण में द्वादश आदित्यों की पूजा करनी चाहिए और तृतीय आवरण में द्वादश राशियों की। उसके बाद ब्राहा भाग में सात सात गणों की सब और पूजा करनी चाहिए। ऋषियों, देवताओं, गंधर्वों, नागों, अप्सराओं तथा ग्राम्यों, यक्षों, यतुधानों, सात छंदों में अश्वों तथा वालखिल्यों का पूजन करें। इस तरह तृतीय आवरण में श्री सूर्य देव का पूजन करने के पश्चात तीन आवरणों सहित श्री ब्रह्मा जी का पूजन करें। पूर्व दिशा में हिरण्यगर्भ का, दक्षिण में विराट का, पश्चिम दिशा में काल का और उत्तर दिशा में पुरुष का पूजन करें। हिरण्यगर्भ नामक जो पहले श्री ब्रह्मा है, उनकी अंग कांति कमल के समान है। काल जन्म से ही अंजन के समान काले हैं और पुरुष स्फटिक मणि के समान।